हेलो च्टूएंŷ मैं प्यूस राजपूत और आपका अपना चैनल प्यूस कोचिंग क्लासेभा, जैसे वसक्त है पेहले आपको थोड़ अध ME करा है, एलेक्ट्रिक पोतेंशल दिफरेंस्च और इलेक्टरिक पोटेंशल कबर potential क्या था मैंने आपको बताया था कि electric potential difference आपको absolute value देता है यानि कि हम अगर किसी भी unit positive charge को unit positive charge को electric field में एक point से दूसरे point तक लेके जाते हैं बहुत slowly move कराते हैं तो जो भी amount of work done होता है against electrostatic force उसी work done को हम बोलते थे potential difference फिर मैंने आपको बताया था कि electric potential यानि कि हम ये मान के चल रहे हैं कि infinity पर potential क्या है 0 यानि कि अगर हम किसी भी unit positive charge को infinity से electric field की अंदर किसी point पर लाते हैं तो जो भी amount of work done होगा बच्चो वो आपका electric potential होगा तो चलो बच्चो आज निकालते हैं electric potential due to a point charge तो बच्चो सबसे पहले मैं एक charge consider करता हूँ मैंने एक charge लिया हुआ है plus q अब आप एक charge को कहां से लेकार आ रहे हो infinity से तो आपका जो main काम है वो है कि उस charge को infinity से लाना कहां से ला रहे हो infinity से और आप लाना चाहते हो इस point p तक जिसकी distance इस charge से आ रहे हैं ठीक है किसी time पर बच्चो आप किस point पर हो a पर कितनी distance पर तो मैंने मान लिया बच्चो वो distance है x आपने थोड़ा सा move किया कितनी distance dx तो आप समझ में क्या कर रहे है हम एक charge को किस charge को एक q note charge को जो हमारा test charge है इस test charge को बच्चो हम infinity से ला रहे हैं इस q charge के electric field में बहुत slow move करते हैं क्योंकि कोई भी velocity में change ना हो कोई acceleration ना हो तो हम धीरे धीरे लेकर आ रहे हैं किसी point a तक पहुँचे जहां कि distance dx है वो x है हलका सा move कर आया कितना dx work done करना पड़ेगा तो सबसे पहले मैं force निकालता हूं तो बच्चों देखो force कितना होगा तो force आपका हो जाएगा q q naught upon 4 pi epsilon naught x square यह मैं निकाल रहा हूं कहां पर a पर ठीक है अब निकालते हैं work done तो work done in moving work done in moving a distance कितने distance dx अगर यह dx move करता है तो कितना amount of work done होगा तो आपको पता है work done होता है force into displacement into cos theta अब देखो theta की बात कर लेते हैं तो आपका जो force है वो इस direction में लग रहा है और जो movement है बच्चों वो इस direction में हो रही है तो दोनों के जो बीच में angle है वो 180 है क्योंकि force और displacement एक दूसरे के opposite हैं ठीक है बई एक दूसरे के opposite हैं तो अब आपके पास है q, q naught upon 4 pi epsilon naught x square dx cos 180 और आपको पता है बच्चों cos 180 की value होती है minus 1 रख देते हैं ठीक है बच्चों कोई दिक्कत तो नहीं तो हमारे पास क्या आगया q, q naught upon 4 pi epsilon naught cos 180 की value minus 1 रख दी dx upon x square कहां से आ रहे हो infinity से कहां जाना है आड़ तक कोई दिक्कत चलो बच्चों अब करते हैं integrate आपको पता है formula की x की power n का जो integral होता है वो x की power n plus 1 upon n plus 1 ठीक है एकी formula है जो मैं याद रखना है तो minus q, q naught upon 4 pi epsilon naught power उपर गई तो minus में हो गई तो minus 2 plus 1 minus 2 plus 1 limit infinity से r के लिए रहे इतनी बात चलो अब आपको पता है कितना आएगा तो minus q, q naught 4 pi epsilon naught x की power minus 1 upon minus 1 limit r से infinity to r इस minus से ये minus आप cancel कर सकते हो तो आजाएगा q, q naught upon 4 pi epsilon naught 1 upon x, x की power minus 1 को आप क्या लिख सकते हो, 1 upon x infinity to r एक बार upper limit रखेंगे और एक बार lower limit रखेंगे तो 1 upon r minus 1 upon infinity तो बच्चों जो ये 1 upon infinity है, ये तो हो जाएगा 0, ठीक है, तो क्या आजाएगा तो हमारे पास आजाएगा q, q naught upon 4 pi epsilon naught into 1 upon r तो ये आपका work done आ गया, ठीक है, अब potential निकाल सकते हैं, तो v is equal to होता है w by q, यानि की q q naught upon 4 pi epsilon naught r upon q naught, q naught से q naught cancel तो आ गया q upon 4 pi epsilon naught r, ठीक है, तो बच्चों क्या potential आया, तो potential आया q upon 4 pi epsilon naught r, simple है, को दिक्कत, यानि करा क्या गया, आपने सबसे पहले एक charge लिया q, उसके electric field में हम एक charge ला रहे हैं, q naught कहां से, infinity से तो जो भी amount of work done है, वो हम निकालना चाहरे हैं, work done होता है force into displacement into cos theta theta की value 180 है, क्योंकि उनके बीच का angle x80 है, और cos x80 की value होती है minus 1 हमने work done निकाला, integrate करा, infinity to r, फिर हमने potential का formula लगाया, v is equal to w by q और उससे हमने क्या निकाल दिया, potential, ठीक है, अब जो potential आया, उसे ध्यान से देखो, कुछ चीजें हैं जो हम numerical में दिमाग में रखेंगे, जैसे अगर आपको कभी भी potential निकालना है, तो यह जो charge है, बच्चो, इसको आप with sign रखेंगे, अगर positive है, तो positive रखोगे, और negative है, तो negative, क्योंकि यह एक scalar quantity होती है, कैसी quantity होती है, बच्चो, scalar, तो आप with sign रखोगे, ठीक है, बच्चो, और अगर आपको graph draw करने को आता है, किस-कि is inversely proportional है, r की, यानि कि जैसे-जैसे r की value बढ़ेगी, वैसे-वैसे v की value कम होती चली जाएगी, और infinity पे जाके यह क्या होगा, 0, तो इस तरह से आपका graph बन जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, यानि कि v is inversely proportional to क्या है, r की, के लिए है इतनी बात, तो हमने electric potential due to क्या पॉइंट चार्ज हो आया, v is equal to q upon 4 pi epsilon note r, अब देखो बच्चो, ये तो हो गया, अब होता क्या है, कि कभी-कभी आपको एक ring भी दे सकता है, ये आपके पास एक ring है, ठीक है, और इस पर एक uniformly charge distribute किया गया है, और आपसे इसके center से x distance पर point दे दे और आपसे potential पूछे, तो देखो बच्चो, एक चीज़ का आप ध्यान दखना, कि जो potential है, वो एक scalar quantity है, तो ये आपको एक algebraic sum देता है, क्योंकि इसमें तो हमें ऐसे तो हैं नहीं कि इसके आप components बगयरा करोगे, तो अगर distance, ध्यान दखना, distance क्या है, उस point से सभी charge की सेम होगी, सभी charge की क्या होगी, बच्चो, सेम, अगर इसकी radius को मैं r मान लूँ, तो ये distance कितनी है, बच्चो, तो ये r square plus x square होगी, और ये सभी charges की distance यहां से सेम है, आप यहां से लो, चाह यहां से लो, इस तरह से आपके पास ring रखी हुए, और उसके center से एक p point पर मैंने क्या लिया हुआ है, point जिस पर मैं potential निकाल रहा हूँ, इस पूरे पर charge है q, तो जब कभी भी बहुत सारे charges हो, लेकिन distance अगर सेम है, तो बच्चो, आप सीधा formula लगा सकते हो, q net upon 4 pi epsilon not r, अब charge है q, distance देखो कितनी है, तो आप ring की वज़े से भी अगर निकालो, तो आप सीध ठीक है बच्चो, तो ये आपका एक expression भी आ जाएगा, कोई दिक्कत ही होता है, clear है, तो हमारे पास potential आ गया, q upon 4 pi epsilon not under root r square plus x square, ध्यान लखना, जब कभी भी charges बहुत सारे हो, लेकिन distance सेम है, तो आप इस formula का भी use कर सकते हो, कोई दिक्कत तो नहीं, चलो बच्चो, अब numerical कर लेते हैं, इन formula को दिमाग में रखते हैं, अब देखो first numerical क्या कहता है, determine the electric potential at the surface of golden nucleus, the radius is, आपके पास क्या given है, radius, यानि कि आपके पास r given है, 6.6 into 10k power minus 15, आपके पास z given है, तो हम इसका use करके charge निकालेंगे, क्योंकि आपको पता है, जितना atomic number होगा, number of proton और number of electron तो बराबर होगे, तो इस पर कितना charge हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा, 79 into 1.6 into 10k power minus के 19 कुलम, ठीक है न, charge हमें given है, proton का, उको दिक्कत तो नहीं, चलो, अब potential का formula, q upon 4 pi epsilon not r, q की value हमारे पास है, और हमें one upon, 4 pi epsilon not की value भी पता है, 9 into 10k power 9, ओके, तो 9 into 10k power 9, चार्ज कितना है, तो चार्ज है, 79 into 1.6 into 10k power minus 19, ओके, और distance, देखो, जो है, वो है, 6.6 into 10k power minus 15, अगर हम इसको solve करेंगे, तो इस solve होके, देखो, आप इसको point से point हटा सकते हो, 2 से divide भी कर सकते हो, यह आजाएगा 8, और यह आजाएगा 33, आप इसको 3 से भी divide कर सकते हो, यह आएगा 3, और यह आएगा 11, तो आपका हो गया 24 into 79, अपोन 11, और यह है 15, 15 और 9 कितना हो जाएगा 24, और यह आपका है 19, तो 10 की power 5, ठीक है, अब इससे अगर solve करोगे, तो यह 11 to the 22, कितने बचे 20, अब हमारे पास आगया 1, तो यह हमारे पास हो जाएगा 11, इस तरह सा अगर आप multiply करोगे, तो यह approach 1.7 into 10 की power 7 बोल्ट आएगा, कोई दिकन तो नहीं, simple आप multiply कर सकते हो, यानि कि हमारे पास electric potential निकालना था, surface of the golden nucleus, हमारे पास charge अवेलेबल था, distance अवेलेबल थी, simple हमने formula लगाया, और उस formula का use करके हमने अराम से potential निकाल दिया, इतनी बोल्ट, चलो, देखते हैं second question क्या कहता है, calculate the potential at point P due to the charge of इतने, located 9 cm अभी, हमें charge दिया हुआ इतने कुलाम, हमें सबसे पहले potential निकाल लेता हूँ, चलो भई, potential का formula आपको पता ही है, V is equal to Q upon 4 pi epsilon note R, charge है 4 into 10 की power minus 7, और आपको बना पोन 4 pi epsilon note की value भी पता है, और distance है 9, तो ये भाई 9 से 9 cancel हो जाएगा, तो क्या value आजाएगी, 4 into 10 की power, हमारे पास 4 into 10 की power, ये centimeter में था बच्चो, इसको meter में भी change कर लेना, इसको किस में था ये centimeter में, तो इसको किस में change कर लेंगे, meter में, तो ये आजाएगा 4 into 10 की power, 4 bolt, निकल क्या potential, अब second part क्या क्याता है अगर हमें पता है, V is equal to होता है, W by Q, तो W is equal to हो जाएगा, V into Q, 4 into 10 की power 4, 2 into 10 की power minus 9, तो ये आजाएगा, 8 into 10 की power minus के 5 J, को दिक्कत तो नहीं, clear है, simple potential का formula यूज किया, उससे हमने potential निकाल दिया, charge able level था, फिर हमने V is equal to W by Q का यूज किया, simple definition से और हमने वर्मटन निकाल दिया, चलो बढ़ते हैं, अगले की ओर, कराएगा, metal wire is bent in the circle of radius 10 cm, यानि कि जो radius है, वो आपकी 10 cm है, मतलब 0.1 m है, charge कितना है बच्छो, तो Q आपके पास है, 200 into 10 की power minus 6, calculate the electric potential at its center, मतलब आपके पास एक circle है ये, और इस circle पर मानलो, ये आपको positive charge है, uniformly distribute है, मैंने आपको बताया था, कि अगर आपकी जो distance है, वो सभी charges से same है, तो आप सीधा formula लगा सकते हो, Q net upon 4 pi epsilon not r, लगा सकते हो, charge पता है, कितना charge है बच्छो, आपके पास, तो charge है, 200 into 10 की power minus 6 upon, और हमारे पास जो distance दी होई है, वो है 0.1, ठीक है, अब इसको अगर हम simplify करते हैं, तो हमारे पास कितना आएगा, 9, 2, 0, 18 into 9, 2, 11, और यह आजाएगा, आपके पास 11, यानिकि 10 की power 6, सही है, आसान सा question था, simple calculations थी, चलो बच्छो, देखते हैं, next, क्या कहता है, कह रहा है कि electric potential intensity at point B, due to a point charge Q, kept at point A, is इतना, ओके, यह आपके पास electric field दिया हुआ है, आपके पास formula होता है, Q upon 4 pi epsilon 0 r square, और potential का formula, Q upon 4 pi epsilon 0 r, क्या है यह, यह है 24, Q upon 4 pi epsilon 0 r square, equation number 1, potential क्या है, तो potential है 12, Q upon 4 pi epsilon 0 r, अब देखो बच्छो, दोनों को divide कर देते हैं, क्योंकि हमें सबसे पहले निकान ली है distance, यानि की r, अब अगर मैं दोनों को divide करता हूँ, तो देखो 24 upon 12, Q upon 4 pi epsilon 0 r square, Q upon 4 pi epsilon 0 r, 4 pi epsilon 0 r से cancel, Q से Q, r से r, 12 से 24, तो 2 is equal to 1 upon r, तो r की value आ जाएगी, 0.5 meter, सही बच्छो, तो distance निकल गई, अब निकानना क्या है, also the magnitude of charge, इस r को किसी भी equation में रख दो, जैसे मैं इसमें रख देता हूँ, तो 12 इसको उठा के कहां रख देते हैं, इसमें, तो 12 is equal to 9 into 10 की power 9, Q और r की value हो गए 0.5, तो Q क्या आ जाएगा, तो ये आप करोगे multiply, तो हो जाएगा, 6 by 9 into 10 की power 9, आप इसे 3 से divide कर सकते हो, तो 2 by 3, divide करके आएगा, 0.66 into 10 की power 9, Q कोई दिक्कत, बहुत आसानी से कर लिया, चलो बच्चो, अब देखते हैं, अगला, करेंगा, तो what potential we must charge an insulated sphere of radius 14 cm, so that the surface charge density is equal to 1 micro coulomb per meter square, surface charge density, 1 micro coulomb per meter square, यानी की 1 into 10 की power minus 6 coulomb per meter square, radius भी है, 14 cm, यानी की उसको meter में change कर लेते हैं, अब देखो potential का formula हमें याद है, Q upon 4 pi epsilon note r, और आपने पढ़ा था, जो sigma होती है, वो charge per unit area होती है, तो मैं इस Q की जगे sigma 4 pi r square यूज कर सकता हूँ, चलो भई, यूज कर लिया, sigma 4 pi r square, 4 pi epsilon note r, एक r से एक r cancel, तो आज आएगा 9 into 10 की power 9, 4 pi, मतलब 4 into 22 upon 7, ठीक है बच्चों, इसकी value आ गई, 4 pi रग देख, सिग्मा, सिग्मा कितना है, सिग्मा है 14 into 10 की power कितनी है, हमारे पास 14 into 10 की power minus 2, और यह है 1 into 10 की power minus 6, यह आपके पास 7 से यह चला जाएगा, अगर हम power की बात करें, तो 6 or 2, 8 सिर्फ एक बचेगी, तो हमारे पास 9, हमारे पास 4, 22 into 2, into 10, अगर इसको solve करें, तो 9 forza 36 into 44 into 10, तो अगर इसको solve करेंगे, तो यह approach बच्चों आता है, 15840 volt, कोई दिक्कत तो नहीं, simple value है, simple multiplications है, ठीक है, चलो बच्चों, अब बढ़ते हैं, अगले question की ओर, क्या कहता है, क्या आट 27 drops of the same size are charged at 22 volt each, they collapse to form a bigger drop, calculate the potential of bigger drop, आपके पास जो छोटी drop है, उसका potential दिया हुआ है, q upon 4 by epsilon note r, माल लिया है, उसकी radius small r है, तो सबसे पहले क्या हो रहा है, छोटी छोटी drop मिलके एक बड़ी drop बनाएंगे, तो आप क्या करो, पहले बड़ी drop का radius निकालो, तो देखो जो बड़ी drop है, उसका volume कितना होगा, तो 4 by 3, ये larger drop को निकालना हूँ, और equal to में आ जाएगा हमारे पास 27 into smaller drop, ठीक है, तो 4 by 3 pi r cube, 27, 4 by 3 pi small r cube, तो ये से cancel, अगर cube root निकालने तो r is equal to 3r, ये आगे radius है, ठीक है, अब potential निकाल लेते हैं, तो potential का formula आपको पता है, क्या होगा, तो potential आपके पास होता है charge, अब देखो, एक पर अगर charge q है, तो 27 drop पर कितना होगा, तो 27 q upon 4 pi epsilon note capital r, capital r की value रखते हैं, 27 q, 4 pi epsilon note, कितनी value है, 3r, तो ये इस से cancel हो जाएगा 9, अब जो बचा हुआ है, देखो बच्चो, ये जो है, ये simple यही तो है, b और v की value कितनी दे रखी है, तो वो दे रखी है, 9 into 220, ये मतलब 1, 9, 8, 0, भई इसकी value ही तो ये दे रखी है, सही है इतनी बात, तो जब कभी आए तो 1, 9, 8, 0 volt आपका आगया, अब यासा question आते हैं ये, कि भई 27 drop, 64 drop, तो आप क्या करें, सबसे पहले volume को relate कराएं, volume को relate कराने के बाद ही आप use करें, नहीं तो देखो पच्चो एक formula और है, उसको में बतायता हूँ, आप direct use कर सकते हो, V जब भी निकालना हो, तो ये हो जाएगा, बन लिख देता हूँ, V into N की power 2 by 3, इससे याद रखना, इससे आप direct भी निकाल सकते हैं, जैसे N क्या होगी, number of drops, कितनी थी इसके अंदर, तो इसके अंदर number of drops थी 27, 2 by 3, तो जब आप use करोगे सीधा, तो ये आएगा, 27 का cube root 3, और 3 का square 9, तो सीधा वो ही आजाएगा, आप direct ये भी कर सकते हो, अगर objective type question आता है, तब, मतलब MCQ, जो आपके first time में आ रही हैं, लेकिन अगर solve करने को आता है, तो आप ऐसे ही करें, ठीक है बच्छो, अगले पर आते हैं, तो चार्ज आपके पास है, 3 into 10 की power minus 8 कुलाम, minus 2 into 10 की power minus 8 कुलाम, are located 50 cm apart, at what point of the line joining the two charges, the electric potential is 0, ठीक है, आपके पास दो चार्ज है, एक चार्ज है, 3 into 10 की power minus 8 कुलाम, और दूसरा चार्ज है, minus 2 into 10 की power minus 8 कुलाम, ये आपके पास है, अब पूछ रहा है कि किस point पर potential 0 होगा, अगर इनके बीच का separation 15 cm है, तो मान लेते हैं भई, कि कहीं point P है, जो इससे x distance पर है, तो बची होई distance कितनी हो जाएगी बच्छो, तो 15 minus 7, potential निकालते हैं इस point पर, इसकी वज़े से potential होगा, 3 into 10 की power minus 8, upon 4 pi epsilon 0x, और इसकी वज़े से जो potential होगा, वो होगा, वी 2, minus 2 into 10 की power minus 8, 4 pi epsilon 0, 15 minus x, दोनों का sum 0 होना चाहिए, तो ठीक है भई, रख देते हैं, तो 3 into 10 की power minus 8, upon 4 pi epsilon 0x, minus 2 into 10 की power minus 8, 4 pi epsilon 0, 15 minus x, उसको अधर भेज़ दो, तो 3 into 10 की power minus 8, 4 pi epsilon 0x, is equal to 2 into 10 की power minus 8, 4 pi epsilon 0, 15 minus x, 4 pi epsilon 0 से cancel, 10 की power minus 8 से ये cancel, अगर cross multiply करते हैं, तो ये आएगा आपका 3 into 15 minus x और 2x, तो 45 minus 2x is equal to, sorry, 3x is equal to 2x, तो 5x is equal to आगया, तो x की value आजाएगी, 9 cm, कोई दिक्कत तो नहीं, लेकिन बच्चो, ध्यान रखना, एक position और होगी, जहां पर ये 0 हो सकता है, बाहर, और बाहर हमेशा छोटे वाले charge के पास में होगी, किस के पास में है, छोटे वाले charge के पास में, चोटे वाले charge के पास में देख लेते हैं, छोटा वाला charge कितना है, तो वो है 3 into ये distance थी आपकी, एक charge था 3 into 10 की पावर माइनस 8, दूसरा charge था माइनस 2 into माइनस 8 कुलाम, वो बीच का separation था, प्यारे बच्चो, 15 cm, अब मैंने क्या करा, यहां से P point लिया, जो distance X पर है, सही है, अब potential निकालते हैं, दोनों की वज़े से potential निकालते हैं, पहले इसकी वज़े से निकाल देते हैं, B1, तो 3 into 10 की पावर माइनस 8, ध्यान रखना, दो position होंगी, एक बीच में होगा, तो एक आपका बाहार होगा, ठीक है, वो छोटे वाले के पास होगा, तो यह आ जाएगा, 15 plus X, 4 pi epsilon note, ऐसी मैं अगर V2 निकालता हूँ, तो माइनस 2, ध्यान रखना, charge with sign रखोगे, क्योंकि यह एक scalar quantity है, तो V1 plus V2 is equal to 0, तो यह आएगा, 3 into 10 की पावर माइनस 8, 4 pi epsilon note 15 plus X is equal to 2 into 10 की पावर माइनस 8, 4 pi epsilon note X, 4 pi epsilon note से cancel, इससे यह cancel, तो यह आ जाएगा, 3X is equal to 30 plus 2X, और आगया आपके पास, कितना, 2X गए तो X is equal to 30 cm, यानि कि इस charge से कितनी distance पर आएगा, 45, पर यहां से 30 है, तो वहां से 45 cm, ओके, चलो बच्चो, देखते हैं next, calculate the electric potential at the center of a square of side root 2 meter, and having each charge is इतना, at the four corners of a square, बहुत आसान है, देखो बच्चो करना क्या है, आपके पास, एक square दिया हुआ है, मैंने आपको बताया भी था, कि जब कभी distance अगर same हो, तो आपको सीधा Q net वाला formula लगाना है, यह इसका center हो जाएगा, ठीक है, यह इसका क्या है center, अब देखो आपके पास charges कितने, 100 µ, minus 50 µ, 20 µ, minus 60 µ, और यहाँ पर आपको potential निकालना है, अब देखो यह है root 2, meter, और यह भी कितनी है, root 2, तो पहले इसकी diagonal निकालते हैं, तो बच्चो diagonal आपको पता है, यह पाइथागोरस से निकाल सकते हो, तो आजाएगा AC square is equal to, root 2 का square, root 2 का square, तो 2 और 2 हो जाएगा 4, और 4 का square root हो जाएगा 2, तो यह आगई 2, अब यह 2 है, तो यह 1 meter हो जाएगा, simple हमें potential निकालना है, तो मैंने आपको बताया था, सीधा formula लगाएए, अगर distance सभी की same है तो, तो कितनी distance है, आपको पता है, सभी की distance हमारे पास 1 है, अब charge की बात करते हैं, charge देखो कितना है, 100, minus 50, 20, minus 60, तो 100 और यह हो गया 120, और 50 और 60 हो गया, कितना आपके पास 110, तो 10 micro कुलम net charge है, अब देखो कितना आ जाएगा, तो यह आपका आ जाएगा, 9 into 10 की power 4 bolt, सही है इतनी बात, कोई दिक्कत तो नहीं, मैंना आपको बताएगे, जब भी distance सेम हो, आप सीधा पॉर्मूल लगाएगे, देखते हैं, next question, कराएगे two charges, minus q and plus q, are located at the points, respectively, okay, how much work, देखो भाईगे, आपके पास 2 charge है, मैं पहले मैं उनको रख लेता हूँ, तो मैं इसको z axis माल लेता हूँ, कोई problem नहीं, एक हमारे पास यहाँ पर है, 0, 0, minus a, दूसरा है, 0, 0, plus a, ठीक, एक minus q charge है, दूसरा plus q charge है, अब कहरा, how much work is done, in a moving test charge, अब आपके पास इसको माल लेते हैं, x axis, यहाँ से एक point है, p, 7, 0, 0, इसको यहाँ से यहाँ लाना है, minus 3, 0, 0, अगर मैं यह distance निकालता हूँ, तो यह distance आप निकाल सकते हैं, इधर a है, इधर 7 है, तो यह आपकी distance निकल जाएगी, माल लेते हैं, और यह कितना है, plus q, दोनों का जो charge है, net बोज जीरो है, बहिए q net क्या हो गया, 0, minus q, plus q, distance है same, तो potential क्या होगा, इस पाले point पर 0, same कहानी यहाँ पर है, इसकी distance भी क्या है, बच्चो, same है, और distance अगर same है, तो मैं यह कह सकता हूँ, कि इस पाले point पर भी potential 0, potential difference क्या हो गया, 0, तो भहिए आपने formula पढ़ाता है, v is equal to w by q, जब potential 0 है, तो work done भी 0 होगा, हाई न, कोई potential difference ही नहीं है, तो work done किस बात का, कोई दिक्कत तो नहीं, तो बच्चो, आज हमने, अपना, पूरा का पूरा, electric potential, ड्यू टू ये point charge कबर किया, फिर हमने कुछ important questions करे, लगता है, आपको पूरा पूरा समझ में आ गया होगा, अगर आपको कोई भी सुझाप देना है, तो आप उसे comment में लिखें, और video को share करना न भूलें, और channel को subscribe करें, तो आज़ी क्लास में सिर बच्चो इतना ही, thank you.